तो इसके पहले भी प्रोडक्स किये हैं और यह इसमें लिखके आता है वर्ल्स नमबर वन प्रोवाइडर फॉर व्लैन प्रोडक्स यानि कि इसके राउटर्स बहुत अच्छे होते हैं तो चलिए इसके ऑνबॉक्स करते हूं, और मैं आपको बताता हूं इसमें आपको क्या-क्या मिलता है और इसके क्या-क्या स्पेसिफिकेशन है तो यह रहा है इसका बॉक्स काफी अच्छा है बड़ा बॉक्स है और सामने के और आपको यह राउटर देखने को मिल जाता है और यह रहा इसका model number TL WR840N और मैं इसका link दे दूँगा अगर उससे हो पाएगा description पे और सामने के और आपको TP-Link की branding मिल जाती है और यहाँ पे आपको 300 Mbps का wireless speed का इसमें box में लिखके आता है और यहाँ पे आपको 5 DBI antenna 2 मिल जाते हैं IP TV इसमें मिल जाता है और N300 router with access point mode इसमें आपको देखने को मिल जाएगा यह तो रही सामने की बात आप थोड़ा पीछे मोड के देखते हैं इसमें क्या क्या है तो पीछे आपको इसमें मिल जाते हैं एक van port और चार land ports एक power के लिए adapter के लिए port आपको इसमें मिल जाता है तो कुछ इस तरीके है इसका back आप देखते हैं इसका side कैसा है और मैं आपक आपको यह कितने में मिल जाएगा और इसका box बहुत बड़ा है तो ऐसे करके मैं आपको दिखा रहा हूँ यह रहा इसका side कुछ features लिखे हुए हैं जोकि मैं आपको भी बताता हूँ और इस side भी आपको QR codes और इसकी app के बारे में दिया हुआ है इसकी app दोनों आई आप स्टोर और गूगल प्ले स्टोर में भी आपको इसकी app मिल जाएगी TP-Link के नाम से और back की तरफ कुछ different kinds of languages में इसका लिखा हुआ है specifications और यह serial number, model number वगेरा दिया हुआ है यहां पर और price की बात करूँ तो pricing आपको इसमें पीछे देखने को मिली थी यह दिखिए इसमें MRP लिखा हुआ है 1599 और जो आपको यह Amazon पर मिलेगा वो इस time आपको यह मिल जाएगा 999 रुपीज में मैंने 999 में खरीदा है इसको तो चलिए यह थी इसकी specifications अब इसको box को खोलते हैं और देखते हैं अंदर हमें क्या-क्या मिलता है तो चलिए वीडियो को शूरू करते हैं और packaging की बात करूँ तो packaging अच्छी है बट थोड़ा सा यह यहाँ पे वह cooler वालों की वज़े से इसका डिबबा जो है थोड़ा दब गया है देखते हैं अंदर का product अच्छा होना चाहिए packaging से हमें कोई मतलब नहीं है बस product हमारा damage ना हुआ हो यह माइने रखता है तो कुछ इस तरीके इसमें polythine लगके आती है उपर से तो इसको हम लोग फाड़ देते हैं तो यह आ गया हमारा box और अब इसको open करते हैं तो कुछ इस तरीके से इसके अंदर एक आपको tray मिलती है और इसमें आपको मिल जाता है देखने को यह एक installation guide यह देखें लंबा सा इसको पढ़के आप इसको देख सकते हो कैसे आपको इसको install करना है और यह आपको मिल जाता है एक I think यह license यह user manual है तो इसको भी रखते हैं side में और यह रहा हमारा main TP-Link का unit इसको भी रखते है side में थोड़ी देर के लिए और यह आपको मिल जाता है एक power adapter इसको power देने के लिए कुछ इस तरीके का है यह power adapter इसकी rating जो है वो है 9 volts और 0.6 ampere का यह charger है तो इसको भी रखते है side में और एक आपको इसमें देखने को मिल जाती है TP-Link का branding और यह white color है white और grey उपर आपको दो antennas मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से 360 degree tilt और यह रहा इसका overview यहां पर इसका LED इंडिकेशन होगा पीछी की और अगर मैं आपको दिखाऊं तो पीछी की और आपको मिल जाता है इसमें एक power के लिए यानि कि power adapter लगाने के लिए यह van port है internet के लिए internet देने के लिए और इसमें चार आपको LAN ports भी देखने को मिल जाएंगे यानि कि आप इसमें अपने चार डिवाइस अटैच कर सकते हैं और पीछे की और आपको यहां पर टीपी लिंग की ब्रांडिंग प्लस मॉडल नंबर और मैक एड्रेस वगेरा इसमें देखने को मिल जाएगा और यह है कुछ इस तरीके से इसका टीपी लिंग का यह router तो आपको यह वीडियो पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर ले और मैं ऐसी ही regularly वीडियोज मनाता रहता हूँ gadgets के ऊपर और phones के ऊपर तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया हो और चैनल को सब्सक्राइब करिये और मिलते हैं एक नई वीडियो में Till then be happy, be safe